आजी तो क्या हाल चाल आप सभी के मेरा नाम है आरेन और आप देखने है मेरा चैनल आरेन जरूनी तो मैं हूँ इस ताइम कैनेडा में जैसे कि आप सबको पता होगा मैंने काफी टाइम तो कोई वीडियो नहीं डाली ती तो आज हम जा रहे हैं पॉर्ट क्रेड़ेट जो कि बने चैनल पर दाली जाहए है जो शरू करते हैं इस वीडियो को अपसुआ है पुरे प्रूर्ट इस वीडियो को और दन रहे हैं टैंक यू तो मैं यहां पर कुछ काम से आया था तो यहां से पखनी पड़ेगी बस जो की खड़ी है सामने यह मिस हो जाएगी तो कोई नहीं भाई तो मैं 10-10 मिनिट बार यहां बसे आ जाती है और बसे में एक कार टैप होता है प्रेस्टो तो काड़ी में आपको लिहाँगा बड़ा इस बस को कैच कर सकता हूं तो मैं फड़ा भागूंगा और जाओंगा फड़ा बाच कर दो कर दो कर दो कर दो क्या होती है यह आपको गूगल पर पता नहीं तो हम अब उदर चुके हैं बस से और पहुंच चुके हैं कोट क्रेड गो स्टेशन लिए बस अब पर यह तो गोगल पर पता लग जाए गाए यह बीक टांजिट का इसाप किताब है मलब एक मोड है एक माइवे होती है एक ब्रांटें ट्रांजिट होती है आसी हर शेर के अपने-पने ट्रांजिट होती है सो यह सा पुछ दिखता है गो स्टेशन मैं गो यहां से टेन वगरा ही चलती है तो आप देख सकते हैं वालग अलग बस्तॉप हैं वरत अपने यह से जाना है कि पर चाहरा है तो ही आप लाण से ट Channel करेंगे कियरफूलिज salah तो यह करने हैं जास तो आप यहां पर आया पर देख सकते हैं वाल भाता इसे कुछ अपार्ट्मेंट valid exemple , वर यहां परहते हैं यहां पर हाउस जैंकर कि विजिदी जा 어렵कते हैं तो नो इस दो वहांक और शोड़ी बहुती तो एड़ भीजियमा रहा है यह है कुछ पोर्ट क्रेडिट के साथ चलने वाली स्ट्रीट, इसका नाम है पोर्ट क्रेडिट ड्राइब, यहां पे आपको रेस्टोरेंस वगएरा बड़ेया बड़ेया मिल जाएंगे अलग-अलग क्यूजीन में, पाकिसानी भी आपको मिल जाएंगे, इंडियन पे मिल कैनेडियन को हैं ही बैस तो यहां से स्टार्ट हो जाता है पोर्ट क्रेडिट का एरिया, तो यह सामने बिल्दिंग आप देख रहे हैं एक विंटेज पोस्ट ओफिस है पोट क्रेडिट का आप पढ़ सकते हैं वह पोस्ट ओफिस लिखा हुआ है यह कुछ एंट्रेंस स्टाड हो जाती है तो यह है स्कूटर्स और इलेक्टिक बाइक आप इनको भी रेंट कर सकते हैं इनकी एक एप को आपको डाउलोड करने में पूटती है यह इसका क्यू आर दे रहा होता है तो यह भी आपको सस्ते में पढ़ जाते हैं तीन चार डॉदर में आप यह रेंट कर सकते हैं और पर माइल के हिसाब से आपको इसका रेंट पढ़ता है तो अब अफम एंटर होने वाले हैं पोट क्रेजिट तो चल के जाएंगे पार्क वगरा भी है यहां पर मैं एक बार आया था बट वह भी रात में आया था तो मुझे इतना अंदाजा नहीं है कहां जा रहा है हमें बट कोई ना हम एक वे फाइंड करते हैं और जाएंगे तो यह कुछ एंटरेंस है बट यह है इस होटल की एंटरेंस अब काफी डिफरेंट डिफरेंट होटल से मिल जाएंगे सामने मुझे पानी दीना स्टार्ट हो गया है तो में भी हम एंटर कर चुक हैं पोट क्रेजिट और जाके आपको पहला याट्स वगरा दिखाते हैं यहां क्या हिसाब किताब है तो जी यह स्टार्ट हो जाता है जो यहां का पोर्ट है आप डिफरेंट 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 याउट्स बाट्स वगरा यहां देख सकते हैं आपको यह थोड़ा सा दिखा दें हम इसका एक ड्राउन व्यू भी लेंगे आप देख सकते हैं यह यॉर्ट्स वगरा यह खड़ी है यह पार्किंग है इनकी आज गर्मी भी काफी है तो समर्स चलियें कैनेडा में यह कुछ लाइफ जैकेट्स पड़ी है इदर आप देख सकते हैं तो यह यहां का कुछ सिटिंग एरिया है यहां साथ में एक रेस्टोरेंड भी है तो यह एक वाक टाइप बनी हुई है यहां पर कि यहां से हम ड्रोन उड़ाएंगे कहीं पर सेफ जगा देखके और महां एंड तक जाके आएंगे भी कैसा है पार्क वगरा तो हमें कुछ पता लगे आज है हमारा वीकेंड सो कैनेडा में कैसे होता है अगर आप फाइव डेज वर्क कर रहे हैं तो आपकी दो दिन छुट जैसे है तो जो मेरा वीकेंड होता है वहां होता है वैने से थरस्टेस वीकडेस में सो तभी यहां पर ज्यादा भीड़नी अगर हम सैटर्डे संडे आए तो बहुत भीड होती है तभी मैंने यह दो वीकडेस चूस कर रखे हैं ताकि मुझे कहीं घूमने भी जाना हो तो दिख करना हो तो पीशह आप सीन देख सकते हैं तो यहां पर हार्ली वनलब चार-पांच लोग हैं वीकेंड के टाइम पर काफी भीड होती है यहां पर तो बाई क्योंकि यह पोर्ड है तो यहां पर विंड भी काफी जाए चलती है तो आपका हेर स्टाइल खराब हो सकता है तो उसको थोड़ा स्टेट करके आईएगा तो आप पीछे देख सकते हैं काफी अच्छा व्यू है आप यहां पर शांती से बैट सते हैं बट हां है तो काफी गर्मी हो जाती है बट रादर अब धूप नहीं है तो थोड़ा बहुत ठीक है पर नहीं काफी दिक्कत हो सकती है तो थोड़ा टाइम देखके आईएगा सबसें बड़ा इना वाट मिल जाएंगे एम्हें धेड़ सकते हैं मैं काफी गिर्षा इसमानाNew का देख सकते हैं मैं इसमें द्ह़ले में द्धीं कुल्च देखा कंप मनें, और पांध till थीजुदिध। बट जो यह जगह है काफी बढ़िया काफी अच्छा व्यू है यहां का बढ़ हाँ सेफ्टी प्रिकोशन थोड़े लेके चलिए ड्रंक ब्रंक होके मता ना भाई मलब आप गिर जाओ पानी वानी में बढ़ हाँ सही है व्यूस बगारा अच्छा है आपने चुट्ती वाले खेंग यहां आना है तो काफी अच्छी जगह है तो वहां पर एक पुराना शिप खड़ा है आपको मैं दिखाओ जूम करके काफी बड़ा शिप है जंग लग चुका है भाई उसको यहां पर एक लाइट हाउस भी आ लाइट हाउस का वेवाइंड करते हैं लाइट हाउस भी चलेंगे एंड यहां का एक ड्रॉन व्यू ज़रूर लेंगे अभी सो एक सेफ सी जगा देखके ड्रॉन व्यू भी ले लेते हैं सो यहां बड़िया बोटिंग बोटिंग वाटर स्पोर्ट सब कुल होता है कि छुद है अ suf Bruce हाँ क्याता है कर और लोटिंग एक से विध कर दाया मी पहां कि अवपी ले लेल कि बोट 믹 बोटिंग 1 झाल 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 यहां चलके बहुंच चुके हैं लाइट हाउस तक आइड़न नो यह क्लोस क्यों कर रखा है बड़ तुम देख सकते लिखो है बिरिज क्लोस तो सामने है भाई लाइट हाउस यही से देख लो मुझे भी यही से देखना पड़ा एंड यहां पर एक और रास्ता है जाने का य कि आपने मेरे पिसली वीडियो चेक आट नहीं है तो प्लीज को जा के चेक आट कीजिए तो यह था अज की व्लोग में आप मेरे को प्लीज जरूँ कमेंट करके बताएगा कैसा था यह व्लोग कैसे द्रॉण व्यूज कैसे सिनमेटिक शोट्स सो आते रहेंगे ऐसी ही वीडियो के साथ मिलेंगे किसी और नई जर्नी में तिल एन गुट बाए झाल क्याओ